Hi friends, how are you all? Fine! चलिए, आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाने वाली हूँ आप लोगों को बहुत मज़ा आता है ना स्टोरी में तो आज की स्टोरी कौन सी है? The love and the end तो आप अच्छे से देखना आपको बहुत मज़ा आएगा इने स्टोरी में तो देखे, एक बड़ा सा जंगल था दिखाई दे रहा है आपको तो वो जंगल में इतने सारे animals, birds, insects वो सब रहते थे, एक बड़ी सीनदी थी और बड़ा सा जंगल था तो उसमें ये सब रहा रहा थे तो उसमें एक पीजिन भी रहा रहा था, डव वो भी रह रहा था हाई फ्रेंग्स, I am a dove और एक एंड भी रहती थी हाई फ्रेंग्स, I am a end तो देखे, मैं अब भी आपको ये स्टोरी सुनाती हूँ ओके, तो चलिए एक दिल क्या हुआ कि एंड को बहुत प्यास लगी बहुत गर्मी पड़ रही थी तो एंड पानी की तलाश में निकलती है, और वो ढूंपी है कि मुझे कहीं पर पानी बीचा है तो मैं अपनी प्यास को जा दू तो उसको नदी के पास आती है नदी दिखाई देती है और एंड पानी पीने के लिए जाती है लेकिन क्या हुआ? अरे, एंड तो स्लिप हो गई और पानी पे गिर गई आए अरे, अभी तो एंड को तैना भी नहीं आता है और वो तो पानी के बहाँ में बेहने लगती है तो अभी क्या होगा? एंड पेंड को तो मुसिबत आ गई एंड सोती है कि अभी मैं क्या करूंगी? मैं कैसे अपने आपको बचांगी? और तभी एक पीजन ये ट्री के उपर बैठा हुआ होता है वो सब देख रहा है कि एंड मुसिबत में है तो उसी टैन पीजन को लगता है कि मुझे एंड की मदद करने चाहिए तो पता है फ्रेंड एंड का पीजन क्या करता है? वो एक लिव्स ट्री में से ऐसे निकाल के वो पानी में गिराता है ऐसे तो लिव्स जैसे ही पानी में गिर जाता है तो एंड तुरंट ही लिव्स को देखके वो लिव्स के उपर चड़ जाती है और दिरे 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 स्लोली स्लोली पानी के बहाव में दिवस तैलता है और उसके उपर बैट के एल्ट भी किनारे पे आ जाती है और एल्ट की जान बच जाती है तो एट क्या बोलती है थैंक यू फ्रैंड आपने मेरी जान बचाई तो मैं भी कभी आप निसिपत में होंगे तो मैं भी आपके हल्ट करूंगी ऐसा बुलके एंट अपने गर चली जाती है और पीजन अपने गर चला जाता है फिर दूसरे दिन पता है आप लोगों को क्या होता है एक हंटर आता है और फिर हंटर क्या करता है वो तो शिकार के लिए आता है और फिर उसकी नजर ये पीजन पे पड़ती है हंटर की नजर और पता है हंटर क्या सोचता है हंटर सोचता है कि अगर मैं ये पीजन को मार्के में अपने गर लेके जाता हूँ कितना अच्छा पीजन है तो वो अपना निशाना लगाता है पीजन के उपर पिजन को तो पता नहीं है, वो तो ऐसे ही पैठा है, तभी end की नजार Hunter पर पढ़ जाती है और Hunter की इराजे की, end को पता चल जाता है, कि अगर ये Hunter ने ये team चला दिया, तो पिजन की जान खत्रे में है तो एंट क्या करती है पता है वो आवास करती है लेकिन पिजन को सुनाई नहीं देता है कि वो क्या आवास करके मुझे सुनाना चाहती है तो फिर एंट क्या करती है दूसरा आइडिया लगाती है वो दिरे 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 हंटर के पास जाती है और हंटर का जो पैर होता है उसमें बाट करती है और फिर हंटर चिलाता है और वो निशाना चूक जाता है और उसके चिलाने से पीजन को पता जल जाता है कि ये तो हंटर है वो एंट को भी देख जाता है और उसके इरादिकों भी पैचान जाता है और फिर डव क्या करता है वो तो दूसरी जगा फ्लाइट करके चला जाता है और फिर वो एंट के पास आता है और बोलता है थैंक यू एंट मेरी हैल्प करने के लिए आपने मेरी जान बचाई तो देखे फ्रेंग्स ये moral of the story क्या है कि जो मुसीबत में काम आए वही हमारा सच्चा मित्र है और अगर कोई मुसीबत में है तो हमें उसकी help करनी है तो ये बात हमेशा याद रखना कि हमें दूसरों की help करनी चाहिए ओके फ्रेंग्स बाई बाई